ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रु सादर जैसी कृष्ण हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागते मैं हूँ आपके साथ आचर धर मेंद्र शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशिफल यह राशिफल है 23 जनवरी 2022 रईवार का दिन है माग माहा के कृष्ण पक्ष की पंचिमी तथा शष्टी तिथी रहेगी उत्रा फालगुनी नामक नक्षत्र होगा तथा कन्या राशि में चंद्रमा बिद्धिमान रहेंगे दिशासूल के अगर हम बात करें तो पश्चिम दिसा में रहेंगे इसलिए पश्चिम दिसा की यात्रा करना नुकसान दाई साभित होगा अगर किसी कारणवस पश्चिम दिसा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा अवश्यक हो तो पान खा करके यात्रा औरम्ब कर सकते हैं राहुकाल जो की शाम को साड़े चार बजे से शुरू होकर के छे बजे तक रहेगा राहुकाल की दोरान कोई भी शुब या मैंगलिक कारिक्रम आपको संपन नहीं करना चाहिए हाला कि राहुकाल का निर्णे आप अपने खृत्र के पंचांग अत्वा के लेंडर के अनुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई छेत्रों में माना जाता है और कई छेत्रों में नहीं भी माना जाता है। ये पांच राशियां सबसे अधिक भागिशारी रेने वाली है। इनके घर परिवार में शुब और मांगलिक कारिक्रम की योजना बन सकती है। इसके अलावा रुका हुआ पैसा भी इनको प्राप्त होने का उत्तम सा योग बन रहा है। इस्थाई संपत्ती जैसे भूमे भ पाइदे मन साबित होगा। अब हम आपको मेश से लेकर की मीन सभी बारा राशी वालों का देनिक राशी पर पताने जा रहे हैं। हमारे इस ग्यान वर्धक वीडियो को अंतितक जरूर देखेगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा। तो चलिए सबसे पह के हुए काम पूरे होंगे। अधिकतर समय मन और अंजन तथा परिवार के साथ मोज मस्ती संबंदी गती विडियो में व्यतीत होगा। और उपाई के रूप में मा दुरगा के मंदिर में लाल फल चड़ाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा। आपका भागिशाल अंक नो होगा। भागिशाली रंग आपका लाल होगा। अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की। जीवन को सकारत्मक नजरिय से समझने की कोशिश करे। इससे आपके अंदर चल रही कई गलत फेमिया सुलच जाएगी। धर्म और अध्यात्म के प्रति आपका बढ़ता अब इश्वास भी आपको शांती और मानसिक सुख प्रदान करेगा। बच्चों को अपनी पढ़ाई में और अधिक ध्यान देने की आउशकता है। इसलिए फालतु की गतिविदियों से अपना ध्यान ठाए। किसी नजदी की मित्र या रिस्तिदार से मामूली बात को ल आपका भागिशाली अंक छे होगा। भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा। अब हम बात करते हैं मितुन राशी की। घर में रिष्टदारों का या महमानों का आगमन होगा। तथा आपसे विचारों का आदान प्रदान घर के वाटावरन को खुश्चनुमा बच्चों पर कठोर नियंतरन न रख करके मित्रवत व्यभार रखे। इससे आसानीशे वे अपनी समस्याओं के आपके साथ शेयर कर पाएंगे। और उपाई के रूप में हरी सबजी का डान करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक आठ होगा। भागिशाली रंग आपका आस्वानी होगा। अब हम बात करते हैं करकराशी की मन और अंजन और हास वरिहास में आपका समय व्यतित होगा। हलका फुलका आराम करने का आउसर भी आपको मिलेगा। उर्जा से आप भरपूर महसूस रहेंगे। घर की जर्वत संब कंभावना है किसी पर इलजाम लगाने से पहले अच्छी प्रकार से परताल अवश्य करे और अपनी वस्तूओं को सम्हाल कर रखे। ओफिस के कुछ कामों को घर पर भी समय आपको देना पड़ सकता है। और उपाई के रूप में भगवान गनेश जी के मंदिर में यदि आप लड़ू चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक तीन होगा, भागिशाली रंग पीला होगा। अब हम बात करते हैं सिंग रासी की, पारिवारिक सदस्यों की सुक्स विधाओं का ध्यान रखने के प्रति आपका पूर् के लिए तत्पर रहेंगे, परन्तु कभी-कभी आपके विचारों में बहुत अधिक वहम व संक्रिणता परिवार के लोगों के लिए परिशानी का कारण बन सकती है, इसलिए अपने व्यवहार व विचारों में लचीलापन बना कर रखना अति आवश्यक होगा, और उपा किसी समयच से भी संस्था में आपका विशेस योगदान रहेगा, जिस कारण आपको मान सम्मान व यश भी प्राप्ती होगी, आपके अपनी व्यक्तिगत काम काफी हद तक सुचारों रूप से संपन होते जाएंगे, अटके हुए रुके हुए काम भी आपके पूर्ण हो रुका हुआ पैसा भी आपको अचानक प्राप्त हो सकता है, कोई अचानक ऐसी खुशकबरी मिलेगी, जिसका बहुत दिनों से इंतजार था, उस कारण से परिवार में अच्छी खुशियां व्याप्त होगी, और किसी अंजान व्यक्ति के विवाद में बिलकुल न पड़ क्योंकि उसकी वजह से आपको परिशानिया उत्पन हो सकती है, उपाई के रूप में भर से निकलते समय, यदि आप मिठाई के रूप में कोई भी मिठी वस्तु खा कर निकलते हैं, तो आपका दिन शुपलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक आठ होगा, भाग संबंदियों के साथ प्रापर्टी को लेकर गंभीर और लाबदायक चर्चा होगी, घर में कोई धार्मिक आयोजन संपन हो सकता है, काम की अधिक्ता की वजह से स्वभाव में चिर्चडापन रहेगा, जिसका असर परिवार की विवस्ता को खराब कर सकता है, अपने सकारात्मक आपको नजरिया महसूस होगा, और उपाई के रूप में भैवान विश्णुजी के मंदिर में कोई भी फल चड़ाना आपके लिए शुप्फलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक छे होगा, भागिशाली रंग आपका सफेद होगा, अब हम बात करत बच्चे भी अनुशासित तथा अग्याकारी रहेंगे, स्वास्त में हल्की पुल की परिशानी रहने की वजह से आपके कुछ काप अधूरे रह सकते हैं, परन्तु तनाव को अपने उपर हावी न होने दे, परिवारिक व्यक्तियों का उचित सहयोग आपको चिंता से मु उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि किसी भी गरीब व्यक्ति को दूद का या दही का दान आप करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा, आपका भगिशाली अंक नो होगा, भगिशाली रंग आपका लाल होगा, अब हम बात करते हैं धनूराशी की, राजनितिक गति विधियों से जुड़े मित्र आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होगे, तथा उनके साथ लाबदायक मुद्दो पर विचार विमर्श होगा, समय का भरपूर फाइडा उठाए, मरोरंजन संबंदी कारियों में आपका समय बेतित होगा, अपने व्यक् पर आपको नजर रखना बहुत आवश्यक होगा, और उपाई के रूप में यदिया भगवान विष्णुजी के मंदिर में कैसर या हल्दी चड़ाएंगे तो आपका डेंट शुफफलदाई साबित होगा, आपका भगशाली अंक दो होगा, भगशाली रंग आपका पीला होगा, अब हम बात करते हैं मकर राशी की, सामाजिक कारिकरताओं के साथ उनकी गती विधियों में पूरा सहयोग करना आपको महत्तुपूर्ण मुकाम हासिल करवाएगा, आपके व्यक्तित्तु के सामने आपके विरोधी परास्त हो जाएंगे, कहीं से कोई ऐसी का माहौल निर्मित होगा, कोई भी योजना बनाने या क्रियानवित करने से पहले पुनर विचार करना बहुत आवश्यक होगा, और उपाई के रूप में भगवान हनुमान जी के मंदिर में एक नारियल चड़ाना आपके लिए शुप्फलदाई साबित होगा, आपका भा कुँभी भवन, वहन संबंदी, कारी भी आपके संपन्न हो जाएंगे, घ़र परिवर्तन की आप योजना बना सकते हैं, कोई शुब और मैंगली कारिक्रम भी आपके मन में चलते रहेंगे, जिनके विशय में आप कुछ कारी भी संपन्न करेंगे, और संतान संबंदी, भगवान के मंदिर में चड़ाएंगे तो आपका दिन शुक्फलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका जामूनी होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की आज आपका अधिक्तम समय पारिवारिक लोगों के साथ व्यतीत होगा औ और घर की सुक्सुविधा संबध्धी कार्य भी आपके पूर्ण हो जाएंगे अधिक समय आप जो है अपने क्रिया कलापों में व्यतीत करेंगे रुके हुए अटके हुए काम आपके परिवार के सायोक से संपूर्ण हो जाएंगे भावनात्मक संबंध और अधिक ढालना आपके लिए शुफालदाई साबित होगा और आपका भागिशाली अंक एक घरई अब्यचंठीक रखार करीगा खुए और एभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राईब अब श्क कर लिईजे आपको और आपके पूरे परिवार को साधर जैसी कृष्ण साधर धन्यवाद